दोस्तों कुछ दिन ऐसे होते हैं जब सुबह से हमारे साथ कुछ भी अच्छा नहीं होता और अगर आपको लगता है कि आज आपका दिन खराब है और अभी तक आपने हमारे हीरोज को नहीं देखा है ये लोग अजीब तरह की मुश्किलों में फसे हुए हैं बच्चों की कार में फसे हैं महेंगी चीजें पानी में गिरा रहे हैं और सब के सामने अपना मजाग बना रहे हैं इन मज़दार कहानियों के लिए वीडियो को आखर तक जरूर देखिए और शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू करें तकि आप आगे भी इसी तरह के मज़दार दिल्चस्प और एजुकेशनल वीडियोज देखते रहें इस लड़के को देख आपके मन में क्या ख्याल आता है जरा बताईए वैसे आप कहेंगे ये जाहिर है टिक टॉक के गाने पर डांस कर रहा है लेकिन दोस्तों बात इतनी सीधी नहीं है ये स्टोरी एक रेस से ट्रक पर हुई थी जहांपर सडकें किसी स्टिकी से बनाई जाती है ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि इन पर कई हजार हॉर्स पावर की गाड़ियां अपना दम दिखाती है गाड़ियों का तो काम हो जाता है लेकिन इस पर शूस का उल्टा असर पड़ता है लेकिन कुछ केसिस में खतरनाग भी हो सकता है यहां देखिए इस बेचारे के पैड तूटने वाले थे अनभुवी रेसर्स ट्रक पर उचे और बड़े सोल्स वाले जूते पहनने की सला देते हैं जो आसानी से ट्रक पर नहीं चिपकते हर किसी को ट्रमपोलीन पर कूदना आसान और मज़दार लगता है लेकिन इसमें कुछ ही मिनट बिताने पर आपके पैरों में दर्दे शुरू हो जाएगा और अगर आप समर सॉल्ड जैसी कॉंपलेक्स ट्रिक करना चाहते हैं भाया तो इसके लिए आपको धेर सारी प्रैक्टिस की जरूरत है इस बंदे ने अपने स्किल्स को ओवर एस्टिमेट किया और बेहुद अनकमफर्टेबल पोजीशन में जागिरा बेचारा हाली की अंत में एक अच्छा वीडियो वारल बन गया जिसने इंटरनेट पर लाखों लोगों हसाया बिल्लियों के मालिकों ने ऐसी प्रस्तितियों का पहले भी कई बार सामना किया होगा उनके पाल तो किसी अजीब जगह पर जाकर फस जाते हैं और वहां से निकल नहीं पाते हम भी कई बार ऐसी प्रस्तितियां देख चुके हैं अब यहाँ देखिए पता ने इस आदमी ने इस बीम्स को एक दूसरे से इतना करीब क्यों लगवाया जाहिरे उसने आगे का प्लैन नहीं बनाया था लेकिन मेरा तो बस यही सवाल है कि बाकी के बीम्स लगाते वक्त भी ऐसा ही फसा था क्या आपने कभी इंस्टेंट कर्मा के बारे में सुना है? अफकोर्स मैं जॉन लेवन के गानी बात नहीं बलकि जैसी करनी वैसी बरनी वाले इंस्टेंट कर्मा की बात कर रहा हूँ यह रहा उसी का नमूना इस लड़के को किसी कारण से पुल जंप से कूदना पसंद नहीं था इसलिए उसने एक आर्टिफीशल वाटर फॉल से कूदने को फैसला किया आप दिख सकते हैं आगे क्या हुआ पता नहीं यह लड़का सही सलामत अपने सिर को कैसे बचा सका शायद आज इसकी किसमत अच्छी थी आप जानते होंगे तो याद कीजिए कैसे बेचारा विनी दपू अपने बड़े पेट की वज़े से रिबिट के दरवाजे में फस गया इस वीडियो में दिखाई दे रही लड़की भी वैसे ही एक परिस्तिति में फसी है और मज़े की बात यह की काफी गबरा गई और अपनी दोस्त से ओयल और साबन मांग रही थी बाद में उसे पता चला उसे सिर्फ अपने हाथ उपर करने थे खैर कभी कभी हम ऐसी परिस्तियों में एक आसान लॉजिक भूल जाते है टिक टॉक चलेंजेस के फेल हुए वीडियो कभी कभी टिक टॉक चलेंजेस से मज़ेदार होते हैं इस वीडियो में पहले कुछ सेकंड्स में आप समझ नहीं पाओगे कि क्या हो रहा है इसलिए थोड़ा ध्यान से देखिए इस बाई ने कपड़ों की जगए बदल दी उसने पैरों में हुड़ी और अपने हाथों में स्वेट पैंट्स पहन लिए लेकिन बेचारा उन्हें निकाल नहीं पा रहा था इसकी मदद करने की बजाए उसके दोस्त देखो कैसे पेट पकड़ के हस रहा है लेकिन इसमें इनकी कोई गलती नहीं है हम वहाँ होते तो हम भी वैसा ही करते दोस्त हैं तो मज़े तो लेंगे ही हम सभी का एक दोस्त होता है जो हर मामले में बिलकुल अनाडी होता है आप इस वीडियो में देख सकते हैं कैसे एक लड़की अपने अनाडी दोस्त को पानी में धखिलने कोशिश कर रही है हमें उम्मीद है इस इंसिडेंट के बाद उसके दोस्तों ने उसके लिए एक छोटी बोर्ट ट्रिप का इंतजाम जरूर किया होगा हम समझ नहीं पारे कि ये लड़की आखर करना क्या चारी है लेकिन जाहिर है उस समय वो किसी और चीज के बार में सोच रही थी कोई बात नहीं हमारे आज के वीडियो में उसके जैसे और भी कई लोग है अच्छी बात ये है कि बोटल कांच के नहीं बलकि अलुमीनियम से बनी हुई है नहीं तो अंजाम और भी बुरा हो सकता था बचपन में हम में से कई लोग पेडों पर चड़ जाते हैं कुछ तो इसमें एकदम माहिर होते हैं लेकिन बड़े होने पर ये उतना असान नहीं होता आप पहले की तरह हैं फ्लक्सिबल नहीं होते और हमारा कुछ बाड़ी पार्ट जो होता है वो बीच में रुकाव डल सकता है और आखर मैं ऐसे क्लिप देखिए जिसमें एक्साइटमेंट इतनी ज़्यादा होती है कि पूरा खेल बगड़ जाता है तो दूस्तों कमेंट करके बताएं आपको कैसा लगा ही वीडियो मिलते हैं अगले वीडियो में खुदा हाफिज सस्तुरियकार नमस्कार